तो सारी डीटेल में बतलाऊंगा और पूरे चीदें देखेंगे सबसे पहले वह भी देखेंगे हम और यहां पर बलाल भाई यहां की जो ओनर है उनसे बात करेंगे असलाम अलेकुम बलाल भाई अभी हम जो ठेरे वे हैं शासरी पुरम का ड्रेस ना है यहां यहां पर एकसेसरी से स्टार्ट करेंगे और आगे जाके होर्सेज भी इस वीडियो में बतलाएंगे तो क्या-क्या चीजें एवेलेबल है आपके पास यहां पर रैडिंग पर्पुस के लिए सुब हैं अजी मृव ब्रेटे अर आपके रहे बनी आपके आपके अपके बनाउने जा स्टार्पुस के लिए पूर्पुस अवेलेबल हैं यहां भार्व ऑनिप्स हैं अशादी बारत वालों के लिए पूर आइटम में पर बैडिंग रहाइंगे पुर हैं अपके इस में लिए कॉलिटी के है एक तम लेदर में प्यूर्ट यह बीधी अबलेबल है इस अब चीद है हर एक कॉलिटी की सैडल है हुआ है ऐफ अबलेगल है स्टार्टिंग प्राइज का अप्राइज है साडल्स का अप्राइज प्राइज को प्राइज ब FREG आम पक्राइज हैं और हरे किसम गर्म जाएज रख पस भायों नाइलों नालों देडर Tai और रेट बाले तो अलग छाप सो वाला के यह अवेलेबल है पुरा बिलकुल यहां के लोग मैं बतला रहूं आप लोगों को कितने खोड़े हैं यहां पर इस ब्रांश पर आपके पास टोटल लिए टॉंटी टू होर्से से हैं और दो तीन मेल से और गल्बाग हो भी है यहांने सभी ब्रेट से और सभी कॉलिटी वाले मिल जाएंगे आपके पास वच्षा है जोडें ताय शीक्सटी त्री चाला अबलग फाद को यहां चीज के आपके ब्लाग अर यह ड्यक्तथ को अब टूट आरे अब दूद के दात पे घंट में लागा तोड़ा तीन पर वाइट है इस दूरा तीन पार इसके यहां झाला तोड़ा नहीई पंचकलि क्या है इसकी ? 62 प्लस प्लस अबी क्या है इज वी तौ प्लस год अबी तू प्लस के अच अधा है शीक नाधी दाथ बतला आजीम मैं थेरो आप इस तरफ तो 62 हाइट दिखेंगा ये लड़के को आप इनों देखेंगे ये देखेंगे ये दिखेंगे आप हाइट तोड़ने से कंडिशन थोड़ा लो दाना वाना जम रहा है और बहुत अच्छा वजाता है और अच्छा था लाए खुर ये स्टैलियन है य अच्छा यहांनि कोई भी अगर आ रहे हैं तो यहां पर चेक करवा के भी बतला दिखेंगे जिए मारवाड में है और ये वाला ये वाला ये वाला एक स्टैलियन हमर बें 64 प्लस है हाइट में 64 पूर इंगलिश के तरह हाइट दिखेंगे इसकी गोड़ा बड़ा है अब पर चोटे आप दिख रहा अपने हुगा कर आपको लिकाल के बतला हो जो तो मैं बाहर लिकाल करें बतला जाता है और ये पंचकलियान काला अपना कोहीन हो रहे है जो यहां का स्टैलियन है वो बीडिंग परपोस के लिए उसकी इस वास हो है हम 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 होता है चारो पैर में स बाहर कोगे देखिए एक दम साफ काला पंचकलियान घोड़ा है स्टैलियन है और यह काला अबला अबला यहीं इस टैलियन हाई है जी इस ट्रीच है ज्या इस जिए भाण कंडिशन का गोड़ा था जए और अचा ऑर यह बार इन इस और इस अंगा प्रप्र पुरा अच्य 60-70m की जंपिंग करा सो है और क्या हाइट है इसकी 65 हाइट है फोर येर्स एज है 65 हाइट है अदर ही चाहता चार साल में और 65 है अच्छा और लेंद भी बहुत ज्यादा है इस गोड़े है और ये वाला है उमरवई जिनियन कोई customer है तो आप आएकर से देख सकते हैं तो आप आप आए हैं तो सकते हैं और अब इसका ही अधि नीडार गोड़ा आए टोकुमेंट इस में पर ऐपूर से आया पूरे डिटीलेवल गोड़ाका नाया है विल्कुल जनियून रेकॉर्ड है आप लोग आके भी देख सकते सारा रेकॉर्ड भी बतलाएंगे क्या हीट है इसके भी इसकी 64 हीट है 64 हीट इसकी इस में स्टाइलियन है गोड़ा तो बड़े स्टाइलियना है बिलाल भाई आपके बास जो होर्से से तो स्टाइंग तो एंड का एक एवेरेज प्राइस बतलाएंगे यानि क्या रेंज के घोड़े है आपके पास मिनिममम तो मैक्जिमम मन्द से तो हमर में मेरे पास पूरे हाइफाइ स्टाइलियना थे इस विए से रेंज जादा था कस्टमर कॉल करें मैं कस्टमर को बोला भी कि बढ़ के मेरे पास आपी उन लाग पिलो का लिए और गोड़े आवेले नहीं है मगर थोड़ा का स्टमर का रिक्वार्मेंट था कि एंडर गोड़े बतलँ वे एक दो फीमेल तो में ही है एक फीमेल है और एक वनलाग टुन्टी थोजन की एक फीमेल आईवी है और एक चा पूरा में कवर नहीं करा सकता है बिल्कुल अभी जो एवरेज रेंज है वन लाग रुपी से स्टार्ट है नहीं यानी मिनिमम नाइटी थाउजन से वर्लाग रुपी स्टार्ट बिल्कुल अपन दे दी बिल्कुल और अभी दो तीन घोड़े आप निकाल के बचलने वाले भी यह एक दो फीमेल से रहे और एक गंडर नुक्रा है वो एक बतला रहा है बलाल वे सबसे पहले यह गोड़ा है अजी मही आप चहरे के वह साइट जाए यह मेर है अच्छा मेर है यह मेर है फाइयर सोल्ड है हाइट सिक्स्टी आती इसकी और हम जिसकें से खरीद है वो बोला मेरे को उसकी वीडियो बतलाया है कि घोड़ी प्रेग्नेंट है नहीं मैं पूछने वाला था यह सवाल क्योंकि यह बच्छे दीवी है या देने वाली है अच्छा क्रॉसिंगा वीडियो भी है आपके पाद चिक है और क्या है इसकी पूरी वाइट है और यह वाली भी है यहां से कब्लीटली देख सकते आप इसकंदर नाशती सलाम करती अच्छा पूरा सिकी विद्राजीम बतला उसका विच्छे बांड कंडिशन में है बिल्कुल ठीक है थोड़ा सा नाशकन बतलाएगे इसका सलाम करें बतले है अकatroफी और भांड करना करनाना थाव्याओ भीड, रभीडता बहुत वाइच्छा, लॉज्ता, टीक है और नाशकन अँग भीड़ने में अपने को भीडिया करना नहीं, जल्म करना पे नहीं आपना की आद वह अच्छी घोड़ी है पाइली बाद अगर कोई घर पर रखना चाह रहे हैं वह अच्छी घोड़ी है इतना साफ राइडिंग करती किसी को भी बठा लेके जाके आती और इसके बाद में यह एक नुक्रा भी है आपके पास नेक्स्ट में यह है और कान की कॉलिटी माशालला एकदम जबरदस्त क्या हाइट है बलाल भी इस घोड़ेगी 61 प्लस और चहरा अजिम बतलाई है इदर यह गिल्ड़ेट है तो यह फ्रेश गिल्ड़ेट हो अब आएक ने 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 बुराना है सीनियर बुड़ा है गाड़ी मतलब ऑल इन वन है अब ताइंगे पर यूज़ कर लीजे गाड़ी पर यूज़ कर लीजे जैंग और राइडिंग को यूज़ कर लीजे सब में चलता बगी वगरा सब चलो है इसकी तो फुलकारी नुकरा वो ते बिल्कुल हलके से स्पोर्ट से देखे फुलकारी नुकरा है और चेहरा बिल्कुल बारी क्या एज है वले था इसकी पांस साल और सिक्स्टीवन हाइड है ठीक थोड़ा वॉक कर रहा है जिंब वैसे स्टेट वाक कर रहा है बैट के बढ़ा हलका से जाके आजा दूर नहीं देखे एकदम शर कान की कॉलिटी वगर एकदम मिला के चलने का बिल्कुल साफ सुत्रा गोड़ा है यह देखे बहुत खुबसूरत है फुलकारी रहने के बावजूद भी बिल्कुल पिंक चेहरा है इसका गिल्डेड होड से और गिल्डेड के वज़े से यानि यह मारते यह कतरते नहीं बह इसके बाद में एक और है वो भी देख लेंगे अच्छा गोड़ा है जी एक साइड से तो पूरी नुकरी है और अजिम बहुत पल्टाई इसके चेहरे पे सिर्फ इस साइड में हलका सा ब्लैक शेड है जो ग्रे कलर का उसकी वज़े से यह संजाब में आ गई वरना पूरी अज़ा है कि एज इसके 57 तो 58 है 57 तो 58 और क्या एज है एज में इने 5 से 6 साल है पांस से 6 साल है अगर अगर चोटे बच्छों को भी बठा लो मस्क तो रेडिंग कर आथी एक अच्छी गोड़ी और हाथ पैर की भी अच्छी गोड़ी अब इसकी अब ही खाली है यह ज़ा ठीक है और एक बर थोड़ा सा वाक कराई इसको ने ने इंको बिठा दो एक बर वाक भी करा लो अच्छा इन्नों राइडिंग कर लेते से मिलकुल शान थे देखिए यह भी घोड़ी एकदम यानि कतने करने वाली नहीं है छोटा बच्छा भी बैटके यानि चला सकता आराम से यहाँ पर पलटाई यह लालो इदर आराम से आजारी घोड़ी है कान भी देखिए बिलकुल मिला के चल रही है और लुक वगरा भी अच्छा है स्टैंड गर्दन वालो अठागे यह घोड़ी भी बगई वगर चलती पिलाल में मेरे को कुछ आईडिया नहीं है अच्छा अगर एक बार लगा के देखे तो अच्छी बात है बिलकुल वाइड घोड़ी मेरे सकते हैं अगर आप लोग ट्राई करेंगे तो और और भी कमें भी मिलेंगे इंशाला बिलकुल तो जो वियर्स है आप लोग आईए एक बार विजिट करिए यह शरीफ यानि थोड़े से घोड़े देखे आप बहुत बड़ा काम है तिलंगाना इस्टर्ट फार्म का बहुत सारे घोड़े है आप लोगों को जो समझ में आ रहा इंशाला प्राईस कम हो जाएंगे आप भी होड़े है बिल्कुल चलिए इसी तरह में और बहुत सारे अपडेट्स बतलाओंगा आप लोगों को चैनल को लाइक सिस्क्राइब शेयर करिए थैंक्स पर वाचिंग थैंक्यों